हेलो ट्रेडर्स, कल twenty of March Monday Nifty और बैंक निफ्टी के की लेवल्स देख लेते हैं। फ्राइडे इवनिंग में इंटरनेशनल मार्केट्स काफ़ी गिरे थे और एसजीएक्स निफ्टी भी अपने फ्राइडे के लोस के आसपास ही क्लोज हुआ है। कल सुबह सुबह अगर थोड़ी सी रिकवरी देखने को नहीं मिलती है तो निफ्टी में भी हम कल अपने फ्राइडे के लोस के आसपास ओपन हो सकते हैं। सिर्फ सेवनटीन थाउजेंड हमारे पास एक साइकोलॉजिकल लेवल है, इसके आसपास मिलते हैं। बिल्कुल बैंक की कोशिश होगी, टारगेट्स रहेंगे सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी एंड सेवनटीन थाउजेंड के नीचे भी हमारे पास sixteen thousand nine sixty nine seventy के आसपास सपोर्ट्स हैं, तो यहाँ पर भी हम बाइंग की कोशिश कर सकते हैं। जब तक हम सिक्सटीन थाउजेंड नाइन सिक्सटी के लेवल्स ब्रेक नहीं करते तब तक हम पुट साइड ना ही जाएं तो अच्छा है। सुबह सुबह अगर हमें सीपीआर के आसपास सेवनटीन थाउजेंड फिफ्टी के आसपास भी रिजेक्शन मिलता है तो एट ईएमए के नीचे ट्रेड करने पर ही हम सेल करेंगे, इससे पहले नहीं करेंगे। सीपीआर के ऊपर सेवनटीन थाउजेंड नाइन्टी के ऊपर अगर हम निकलते हैं तो फ्राइडे के हाइज यानी seventeen thousand one forty and one fifty के लेवल्स हमें मिल सकते हैं एंड अबव that seventeen thousand two hundred and twenty five के लेवल्स भी हम देख सकते हैं। यही दो वो लेवल्स हैं जहां पे हम दोबारा से पुट साइड के ट्रेड्स भी लेने की कोशिश कर सकते हैं अगर एट ईएमए के नीचे ट्रेडिंग होती है। Seventeen thousand two hundred and ten and seventeen thousand one hundred and fifty इसके नीचे ट्रेड करते हैं तो हम पुट साइड जा सकते हैं। बैंक निफ्टी की बात करें तो इसमें भी जब तक हम अपने सीपीआर के ऊपर हैं यानी थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर हैं, बाइंग ऑन डिप की प्रोबेबिलिटी रहेगी, टारगेट्स रहेंगे थर्टी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, जहां पे अगेन रिजेक्शन मिलने पर हम सेल के ट्रेड्स ढूंढ सकते हैं क्योंकि पहले भी इस लेवल से हम नीचे गिर चुके हैं। टारगेट्स रहेंगे सीपीआर यानी थर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अगर हम निकलते हैं thirty nine thousand seven hundred and ten के ऊपर तो हमारे लिए थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के लेवल्स भी इंटैक्ट रह सकते हैं। सीपीआर के नीचे thirty nine thousand two hundred and fifty के नीचे अगर हम निकलते हैं तो सेल साइड के ट्रेड्स ले सकते हैं, टारगेट्स रहेंगे thirty nine thousand one hundred and later on Friday के लोस thirty eight thousand nine hundred and fifty. बाकी कल सुबह मिलते हैं इलेवन थर्टी ए एम पे, हम इसी एनालिसिस के हिसाब से कुछ अच्छे ट्रेड्स लेने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए enjoy your evening and bye bye.